हम विभिन्न प्रकार के संचार माध्यमों के द्वारा अपने मन की बात दूसरों तक पहुंचाते हैं। इन्हीं संचार माध्यमों में एक माध्यम है पत्र लेखन। पत्र लेखन वह सरल और संक्षिप्त रचना है जिसके द्वारा अपने भावों को लिखित रूप में दूसरों तक पहुँचाया जाता है। पत्र लेखन आज की आवश्यकता भी है और एक कला भी है। एक पत्र विचारों को दूसरे तक पहुंचाकर आपका कार्य आसान कर देता है। अब हम बात करें कार्यालयों की, तो कार्यालय चाहे वह सरकारी हो या गैर सरकारी हो, सभी जगह कार्यालय के सामान्य संचालन में पत्र लेखों का बहुत महत्व होता है। कार्यालय के अंदर या कार्यालय के बाहर संचार के लिए पत्रों का प्रयोग किया जाता है। यह पत्र कई प्रकार के होते हैं जिन पर आगे चर्चा की जाएगी। पत्रलेखन की संपूर्ण प्रक्रिया को दो भागों में विभक्त किया जाता है, जिसे कहा जाता है नोटिंग और ड्राफ्टिंग। आज हम लोग पत्रलेखन से संबंधित इन दोनों विधाओं की अलग-अलग चर्चा करेंगे। तो आइए सबसे पहले नोटिंग के बारे में चर्चा करते हैं। यदि आप कार्यालय की किसी फाइल को देखेंगे तो आपको फाइल दो हिस्सों में दिखाई देगी। जैसा कि आप देख रहे हैं, इस फाइल के बाईं ओर टैग से बंधे हुए जो पन्ने हैं वह नोटशीट कहलाते हैं और इस नोटशीट पर लिखा जाने वाला विवरण नोटिंग कहलाता है। नोटशीट कार्यालय पत्रावली में लगे रहने वाले वे पृष्ठ हैं जिनमें क्रमवार पत्रावली के प्रारंभ से समस्त प्रकरण का सार प्राप्त होता है। नोटशीट पढ़ने मात्र से संपूर्ण फाइल में लगे दस्तावेजों को एक साथ समझा जा सकता है। कार्यालय में किसी पत्र के प्राप्त होते ही उस पर कार्रवाई की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है, जो उसके अंतिम रूप से निपटारे तक चलती रहती है। यह कार्य टिप्पण कार्य कहलाता है। बिना टिप्पण कार्य के किसी भी पत्र का अंतिम रूप से निपटाना संभव नहीं होता है। आइए अब चर्चा करते हैं नोटशीट लिखने की जो कार्रवाई है उसकी प्रक्रिया के बारे में। आवती अर्थात कोई भी पत्र मिलने के बाद संबंधित सहायक उसे फाइल पर अपनी टिप्पणी के साथ प्रस्तुत करता है। यदि उस विषय पर कोई फाइल पहले से उपलब्ध नहीं है, अर्थात पत्र पहली बार कार्यालय में आया है, तो नई फाइल खोली जाती है। यदि उस विषय की फाइल पहले से उपलब्ध है तो पत्र को उस फाइल से चलाया जाता है। पत्र के विषय में पहली टिप्पणी संबंधित सहायक की होती है। उसके द्वारा पत्र का सारांश देते हुए बताया जाता है कि उसमें दिए गए तथ्य सही हैं या नहीं। यदि कोई बात गलत है तो वह क्यों है। उस मामले में यदि पहले कोई पत्र व्यवहार हो चुका है तो उसका सार या उल्लेख भी टिप्पणी में किया जाता है। इसके बाद कानूनों, नियमों और पूर्व निर्णयों का उल्लेख किया जाता है जिनके अनुसार पत्र पर निर्णय लेना उचित होता है। जिन मामलों पर निर्णय लिया जाना हो उनकी चर्चा होती है और यदि हो सके तो निर्णय की दिशा का भी संकेत होता है। अंत में सहायक बाईं ओर हस्ताक्षर करता है और फाइल अगले स्तर पर चली जाती है। नोटशीट लिखना या टिप्पणी की विशेषताओं पर यदि चर्चा करें तो संक्षिप्तता, भाषा, क्रमबद्धता, शैली, तटस्थता और स्पष्टता ये चीज़ ऐसी हैं जो किसी भी टिप्पणी के लिए बहुत ही अनिवार्य अंग के रूप में होती हैं। अब आपके मन में एक प्रश्न आ रहा होगा कि टिप्पणी का उद्देश्य क्या होता है। टिप्पणी के उद्देश्यों पर यदि चर्चा की जाए तो प्राप्त पत्र में दिए गए विषय पर सभी तथ्यों और उनके पूर्व के कार्यवृत्त के बारे में जानकारी संबंधित अधिकारी को देना, प्रस्तुत विषय में जो भी कार्रवाई संभव हो अथवा विकल्प संभव हो उनको स्पष्ट करना, ऐसा करते समय सुसंगत नियमों का उल्लेख करना, यह संकेत करना कि उन विकल्पों में से किसे चुनना उचित होगा, इस तरह के संकेत देते हुए समुचित तर्क प्रस्तुत करना जिससे संबद्ध अधिकारी समस्त जानकारी को समझ सके। अग्रिम अधिकारी तक कार्यालय कार्य से अवगत होते हुए तार्किक ढंग से उनकी सहमति प्राप्त करना, ये होते हैं टिप्पणी के उद्देश्य। इस प्रकार टिप्पणी में संबद्ध विषय की पिछली जानकारी भी होती है और आगे समाधान के लिए सुझाव भी होते हैं। इस समस्त पृष्ठभूमि के दृष्टिगत अधिकारी को निर्णय लेने में सुविधा होती है। जब भी टिप्पणी लिखी जाती है तो कुछ बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। इसमें कुछ बातें इस प्रकार से हैं। टिप्पणी में संबंधित विषय के बारे में समाधान अवश्य सुझाना चाहिए, अन्यथा टिप्पणी का कोई लाभ नहीं होता है। टिप्पणी में अनावश्यक विस्तार से बचते हुए तार्किक और संक्षिप्त बात होनी चाहिए। टिप्पणी में विचार एक क्रम में होने चाहिए, जैसे पिछला संदर्भ, प्रस्तुत विषय की चर्चा और भावी कार्यवाही का सुझाव। किसी अधिकारी या किसी संस्था या व्यक्ति के प्रति कोई व्यक्तिगत आक्षेप न होकर तटस्थता के साथ टिप्पणी लिखी जानी चाहिए। टिप्पणी लिखते समय किसी बात पर अनावश्यक या अतिरिक्त बल नहीं देना चाहिए, जिससे टिप्पणी लिखने वाले का स्वार्थ निहित होने का अंदेशा न हो। टिप्पणी में प्रथम पुरुष अर्थात मैं या मैंने का प्रयोग नहीं होना चाहिए। टिप्पणी वैयक्तिक न होकर वस्तुनिष्ठ होनी चाहिए। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि शासकीय कार्य में कार्यालय से बाहर भेजे जाने वाले समस्त पत्राचार बिना नोट शीट के नहीं किए जाने चाहिए। टिप्पणी को लिखने के लिए कुछ मार्गदर्शक सिद्धांत भी होते हैं, जैसे टिप्पणी को लिखने के लिए नोट शीट के प्रत्येक पृष्ठ के चारों ओर साधारण रूप से एक इंच का हाशिया अवश्य रखा जाता है। टिप्पणी नोट शीट के दोनों ओर लिखी जाती है अथवा टाइप की जाती है। टिप्पणी लिखी हुई नोट शीट को पत्रावली के बाईं ओर टैग से पिरो दिया जाता है। टिप्पणी की लेखन की शैली सीधी और सरल होनी चाहिए। टिप्पणी संक्षिप्त, सुव्यवस्थित, व्यवहारिक और सुसंगत होनी चाहिए। यदि टिप्पणी लंबी हो तो अनुच्छेदों पर क्रम संख्या होनी चाहिए। लंबी टिप्पणी होने पर अंत में एक पैरा अवश्य होना चाहिए जिसमें संक्षेप और स्पष्ट रूप से विचाराधीन मामले को लिखा जाना चाहिए। टिप्पणी लिखने में नीली व काली स्याही का ही प्रयोग करना चाहिए। टिप्पणी के अंत में प्रस्तुत करने वाले संबंधित कर्मचारी को नीचे बाईं ओर तारीख सहित पूरे हस्ताक्षर करने चाहिए। यदि टिप्पणी को अंत तक लिखा गया हो और आगे कोई खाली पृष्ठ न हो तो एक खाली नोट शीट अवश्य लगानी चाहिए। फाइल जिस अधिकारी को प्रस्तुत की जाती है उसका पदनाम लिखकर रेखांकित कर दिया जाता है। इसे मार्क करना कहा जाता है। टिप्पणी जब संबद्ध अधिकारी के पास पहुँचती है तो वह उस पर कई प्रकार से कार्रवाई कर सकता है, जैसे सहमति होने पर हस्ताक्षर और अगली कार्रवाई के लिए उच्च अधिकारी के पास फाइल को भेजना, सुझाव से सहमत नहीं होने पर अपने तर्क देते हुए फाइल उच्च अधिकारी के पास भेजना, टिप्पणी में किसी अस्पष्टता की स्थिति में चर्चा करें लिखकर फाइल टिप्पणी लिखने वाले व्यक्ति के पास वापस भेज देना। वर्तमान समय में सरकारी कार्यालय एक विशाल मशीन की तरह कार्य कर रहे हैं। पहले जो कार्य होते थे उसकी मात्रा, जटिलता और विविधता में बहुत अधिक बढ़ोतरी हो गई है। अपने हितधारकों के प्रति उत्तरदायित्व और जवाबदेही के कारण ये आवश्यक हो गया है कि इस बात का लेखा जोखा रखा जाए कि कार्यालय या संगठन में विभिन्न स्तरों पर कार्यकर्ताओं ने क्या योगदान किया और जो निर्णय लिए गए हैं उनको लेने की क्या परिस्थितियाँ और कारण थे। कार्यालय में टिप्पणी लेखन इस अत्यावश्यक आवश्यकता को भली भांति पूरा करता है। तो यह हुआ किसी पत्रावली या फाइल का एक भाग। फाइल का दूसरा भाग पत्रालेखों से संबंधित होता है जो फाइल के दाहिनी ओर होता है। इस भाग में नोटशीट में दिए गए विवरण के अनुसार भेजे जाने वाले पत्रालेख होते हैं। आइए अब चर्चा करते हैं फाइल के दाहिनी ओर स्थित पत्रालेख से संबंधित भाग के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि पत्र हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा है। हम सभी पत्रों को लिखते हैं और हमारे पास दूसरों के पत्र आते भी हैं। पत्र में लिखी गई सूचना एक दस्तावेज होती है। आवश्यकता होने पर उसे फिर से संज्ञान में लिया जा सकता है और उसका संदर्भ दिया जा सकता है। सरकारी कामकाज में पिछले पत्र सूचना, संदर्भ, उदाहरण एवं प्रमाण आदि के रूप में कार्य में लिए जाते हैं। यदि सही ढंग से पत्र नहीं लिखे जाते या फिर पत्रों में ऐसी बात नहीं आ पाती है जो कही जानी है, तो उसे पाने वाला उस पत्र का आशय ठीक से समझ नहीं पाता है और कामकाज में अनावश्यक की रुकावटें आती हैं। पत्र लेखन के प्रकार को अगर देखा जाए तो इसके दो प्रकार होते हैं, पहला अनौपचारिक पत्र और दूसरा औपचारिक पत्र। पत्रों के प्रकार को हम और भी तरीके से बांट सकते हैं, जैसे निजी पत्र, जिसमें व्यक्तिगत घरेलू पत्र, माता पिता, भाई बहन, मित्र, सगे संबंधियों से संबंधित पत्र होते हैं। दूसरा व्यापारिक पत्र, जिसमें व्यावसायिक लेन देन, क्रय विक्रय आदि से संबंधित पत्र लिखे जाते हैं। तीसरा सरकारी पत्र, राजकीय कार्य हेतु लिखे जाने वाले पत्र जिनमें नौकरी, अवकाश, शिकायत आदि का उल्लेख होता है, सरकारी पत्र कहलाते हैं। विविध पत्र, जिनमें अभिनंदन, विदाई, निमंत्रण, संवेदना आदि से संबंधित पत्र लिखे जाते हैं।
किसी भी पत्र के पाँच अंग होते हैं। पहला, प्रेषक का पता। पत्र के शीर्ष स्थान पर दाहिनी ओर प्रेषक का पता और पत्र लेखन का दिनांक का अंकन किया जाता है। पत्र के अंगों का जो दूसरा अंग है वो है मूल संबोधन। बाईं ओर श्रद्धा या स्नेह सूचक संबोधन जैसे पूजनीय, श्रद्धेय, माननीय आदि का उल्लेख किया जाता है। तीसरा अंग है अभिवादन या शिष्टाचार, जैसे नमस्कार, नमस्ते, शुभ आशीर्वाद, प्रसन्न रहो आदि। पत्र का चौथा अंग है विषय वस्तु। पत्र के मध्य में विषय वस्तु छोटे छोटे अनुच्छेदों में उल्लिखित की जाती है। और पांचवा अंग है पत्र की समाप्ति, अर्थात अंत में धन्यवाद, मंगल कामना, आपका आज्ञाकारी, शुभेच्छु, धन्यवाद, भवदी आदि का उल्लेख होता है। आइए अब चर्चा करते हैं अनौपचारिक पत्रों के बारे में। अनौपचारिक पत्रों को लिखने में कोई विशेष नियम नहीं होते हैं। यह व्यक्तिगत पत्र होते हैं जिसमें परिवार के सदस्यों या मित्रों की बातचीत जैसा निजीपन होता है। भाषा शैली का कोई कठोर नियम इसमें नहीं होता है। पत्र के दाईं ओर पत्र लिखने वाले का पता और तारीख लिखी जाती है। पत्र के बाईं ओर पत्र का संबोधन होता है। यह संबोधन व्यक्तिगत होता है। बड़ों के लिए आदरणीय, माननीय का प्रयोग किया जाता है। बराबर और छोटों के लिए प्रिय का प्रयोग किया जाता है। पत्र को कुशलता के समाचार या पत्र पाने के संदर्भ में किया जाता है। इसके बाद का पत्र मुख्य विषय लिखा जाता है। इसके विषय छोटे छोटे भी हो सकते हैं और बड़े भी हो सकते हैं। इसमें किसी प्रकार की रोक टोक नहीं होती है। पत्र के अंत में व्यक्ति द्वारा हस्ताक्षर किया जाता है। हस्ताक्षर से पहले स्वनिर्देश लिखा जाता है, जैसे आपका, आपकी या तुम्हारा या तुम्हारा आदि। पत्र लिखते समय यदि कोई बात छूट जाती है तो पुनश्च अर्थात बाद में जोड़ा गया अंश लिखकर उस छूटी हुई बात को जोड़ दिया जाता है। आइए अब चर्चा करते हैं औपचारिक पत्र के बारे में। इनके अंतर्गत राजकीय, व्यावसायिक आदि विषयों के पत्र आते हैं। अनौपचारिक पत्रों की भाषा शिष्ट तथा सामयिक होती है। यह पत्र उन लोगों को लिखे जाते हैं जो या तो व्यक्तिगत रूप से बहुत परिचित नहीं होते हैं या फिर जिनके बीच संबंध बहुत औपचारिक प्रकार के होते हैं। औपचारिक पत्रों की भाषा शैली और लेखन पद्धति विशिष्ट और निश्चित होती है। ऐसे पत्रों में मुख्य मुद्दों का उल्लेख होता है और पढ़ने वाले व्यक्ति के पास बहुत अधिक समय नहीं होता, इसलिए औपचारिक पत्र लंबे नहीं होते हैं। पत्र में कही जाने वाली बातें उचित क्रम में होती हैं और इनमें सहज विनम्र भाषा का प्रयोग किया जाता है। आइए अब चर्चा करते हैं सरकारी पत्राचार के बारे में। औपचारिक पत्र का एक रूप होता है सरकारी या शासकीय पत्राचार। यह पत्राचार सरकार के विभिन्न विभागों के बीच और सरकार और अन्य संस्थाओं के बीच में होता है। जब किसी सरकारी कार्यालय में कोई पत्र आता है तो उसका निपटान केवल मौखिक चर्चा के द्वारा नहीं किया जा सकता है, क्योंकि कार्यालय में जो भी पत्र आता है वह वहाँ के किसी अधिकारी से व्यक्तिगत रूप से संबंधित न होकर उसकी पदीय हैसियत से संबंधित होता है। कार्यालय में किसी पत्र के विषय में कोई भी निर्णय किसी न किसी नियम कानून के आधार पर ही लिया जाता है। अतः जिन नियमों या कानूनों के अधीन कोई मामला निपटाया जाता है तो उनका उल्लेख भी जरूरी होता है, जिससे ये प्रमाणित हो सके कि सही निर्णय लिया गया है। इस दृष्टि से कार्यालय में पत्राचार की एक निश्चित प्रक्रिया होती है।
कार्यालय में जब अधिकारी पत्र के विषय में निर्णय ले लेता है तो पत्र भेजने वाले विभाग या संस्था या व्यक्ति को पत्र का उत्तर लिखा जाता है। उत्तर में भेजे जाने के लिए पत्र का कच्चा या अंतिम रूप तैयार किया जाता है, इसे पत्र का मसौदा कहा जाता है। इस प्रकार जब टिप्पणी का कार्य पूरा हो जाता है तो टिप्पणी में दिए गए आदेश के अनुसार उत्तर का मसौदा या प्रारूप तैयार किया जाता है। सहायक यह प्रारूप तैयार करके अधिकारी के पास भेजता है। अधिकारी उसमें कुछ परिवर्तन करके वापस कर सकते हैं या उस पर हस्ताक्षर करके पत्र को जारी कर सकते हैं। सरकारी पत्राचार के विभिन्न प्रकार होते हैं, जैसे सरकारी पत्र, अर्ध सरकारी पत्र, कार्यालय ज्ञापन, कार्यालय आदेश, आदेश, पृष्ठांकन, अधिसूचना, संकल्प, प्रेस विज्ञप्ति या प्रेस नोट आदि। जब सरकारी पत्र तैयार किया जाता है तो उस पत्र के भी कुछ अंग होते हैं, जैसे सबसे पहले शीर्षक, इसके अंतर्गत पहले पत्र संख्या, प्रेषक का नाम आदि का उल्लेख होता है। फिर उस पत्र का विषय लिखा जाता है। इसके बाद संबोधन होता है, जिसमें महोदय, महोदया, माननीय महोदया आदि का उल्लेख किया जाता है। इसके बाद पत्र का मुख्य भाग होता है, जिसमें पत्र के बारे में लिखा जाता है। फिर नंबर पाँच, स्वनिर्देश, भवदीय, भवदीया, पदनाम का उल्लेख होता है। फिर होता है संलग्न पत्र। यदि उस पत्र के साथ किसी पत्र को संलग्न करना है तो पत्र के साथ उसको संलग्न किया जाता है और नीचे लिख दिया जाता है संलग्न यथोपरि। यदि उस पत्र की प्रति किसी और को भेजनी होती है तो उसको नीचे लिख करके और उसका पृष्ठांकन किया जाता है। अब हम लोग चर्चा करते हैं अर्ध सरकारी पत्र के बारे में। सरकारी पत्र औपचारिक होता है, लेकिन अर्ध सरकारी पत्र में औपचारिकता का ध्यान नहीं रखा जाता है। किसी मामले को निपटाने के लिए अधिकारी सरकारी औपचारिकता से बचकर आपसी सलाह से इस प्रकार के पत्र को लिखते हैं। एक विभाग का अधिकारी दूसरे विभाग के अधिकारी का ध्यान व्यक्तिगत रूप से उसकी ओर दिलाता है। कई पत्रों के भेजने के बाद भी कार्य न होने पर यह पत्र भेजे जाते हैं और यह पत्र स्मरण पत्र के समान होते हैं। यह आमतौर पर बराबर के अधिकारी के साथ लिखे जाते हैं। इसमें उत्तम पुरुष यानी मैं और हम का प्रयोग किया जाता है। यह सरकारी पत्र की तुलना में अनौपचारिक होता है। इसे एक अधिकारी दूसरे अधिकारी को मैत्री भाव से लिखते हैं। इसके संबोधन और स्वनिर्देश में भी अंतर होता है। अर्ध सरकारी पत्र जब लिखा जाता है तो इसमें सबसे ऊपर दाहिनी ओर अर्ध सरकारी पत्र संख्या लिखा जाता है। पृष्ठ के बाईं ओर पत्र भेजने वाले अधिकारी का नाम और पदनाम लिखा जाता है। संबोधन के रूप में प्रिय श्री का प्रयोग किया जाता है। इसके नीचे अर्ध सरकारी पत्र का मुख्य विषय होता है। इसके बाद सधन्यवाद या साभार आदि का उल्लेख होता है। स्वनिर्देश के रूप में पद के नीचे भवदीय के स्थान पर आपका प्रयोग किया जाता है। इसके नीचे अधिकारी के हस्ताक्षर होते हैं। अंत में बाईं ओर पाने वाले अधिकारी का नाम, पदनाम, विभाग का नाम और स्थान का उल्लेख होता है।
सरकारी पत्रों में लिखे जाने वाले कुछ जो पत्र हैं, जिनको कार्यालय ज्ञापन कहा जाता है या कार्यालय आदेश कहा जाता है, इनका भी बहुत महत्व होता है। कार्यालय ज्ञापन और कार्यालय आदेश की चर्चा हम साथ साथ कर रहे हैं क्योंकि इनके बाहरी रूप में काफ़ी समानता होती है, किंतु इनके प्रयोग के क्षेत्र बिल्कुल अलग अलग होते हैं। कार्यालय ज्ञापन का प्रयोग विभागों के बीच आपसी पत्राचार के लिए होता है, जबकि कार्यालय आदेश का प्रयोग कार्यालय के आंतरिक प्रशासन संबंधी पत्राचार के लिए किया जाता है। कार्यालय ज्ञापन और कार्यालय आदेश की बाहरी रूपरेखा और उसके जो विभिन्न चरण होते हैं, यदि उस पर चर्चा की जाए तो देखा जाएगा कि इन दोनों प्रकार के पत्रों में सबसे ऊपर पत्र संख्या, विभाग का नाम और स्थान का नाम, दिनांक आदि लिखा जाता है। पृष्ठ के बीच में कार्यालय ज्ञापन या कार्यालय आदेश लिखा जाता है। फिर कार्यालय ज्ञापन के विषय का संक्षेप में उल्लेख किया जाता है, जबकि कार्यालय आदेश में इसकी आवश्यकता नहीं होती है। चौथे चरण में कार्यालय ज्ञापन और कार्यालय आदेश की मुख्य विषय वस्तु रहती है। इन दोनों ही में पहले पैराग्राफ में क्रम संख्या नहीं लिखी जाती है, बाद में पैराग्राफ पर दो से आरंभ करके क्रम संख्या लिखी जाती है। इसके बाद नीचे दाहिनी ओर कार्यालय ज्ञापन या कार्यालय आदेश जारी करने वाले अधिकारी के हस्ताक्षर होते हैं। इसके नीचे अधिकारी का पदनाम लिखा जाता है। छठे चरण में नीचे बाईं ओर कार्यालय ज्ञापन में सेवा में और कार्यालय आदेश में प्रति प्रेषित लिखकर पाने वाले अधिकारी का पदनाम और विभाग का नाम लिखा जाता है। कभी कभी प्रति प्रेषित करने के स्थान पर सेवा में भी लिख दिया जाता है। कार्यालय ज्ञापन और कार्यालय आदेश में अन्य पुरुष अर्थात वह, वे का प्रयोग किया जाता है। इन दोनों ही पत्राचार की भाषा व्यक्ति निरपेक्ष होती है और प्रायः इनकी वाक्य रचना कर्मवाच्य होती है तथा कर्ता का लोप हो जाता है। कार्यालय ज्ञापन के प्रयोग के क्षेत्र के बारे में चर्चा की जाए तो ये भारत सरकार के मंत्रालयों और विभागों के आपसी पत्राचार के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। विभाग कार्यालय ज्ञापन का प्रयोग अपने कर्मचारियों से सूचना मांगने के लिए या उन्हें सूचना भेजने के लिए करता है। इसका प्रयोग संबद्ध और अधीनस्थ कार्यालयों के साथ पत्र व्यवहार के लिए भी किया जाता है। कार्यालय आदेश के प्रयोग के क्षेत्र के बारे में देखा जाए तो इनके अंतर्गत कर्मचारियों की नियमित छुट्टी की मंजूरी, अधिकारियों, कर्मचारियों तथा अनुभागों में कार्य का बंटवारा, कर्मचारियों का एक अनुभाग से दूसरे अनुभाग में स्थानांतरण आदि होता है। तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने चर्चा की नोटिंग और ड्राफ्टिंग से संबंधित विभिन्न बिंदुओं, जैसे नोटशीट लेखन कार्रवाई की प्रक्रिया, टिप्पणी की विशेषताएँ और उद्देश्य, टिप्पणी लेखन के समय ध्यान में रखी जाने वाली बातें, टिप्पणियों को लिखने के लिए कुछ मार्गदर्शक सिद्धांत, टिप्पणी के प्रकार, प्रारूप, पत्र लेखन के प्रकार, पत्र के अंग, अनौपचारिक पत्र, औपचारिक पत्र, सरकारी पत्राचार आदि के बारे में। आशा है ये वीडियो सरकारी या गैर सरकारी कार्यालय में कार्य कर रहे कार्मिकों के लिए उपयोगी सिद्ध होगा। तो इसी के साथ वीडियो को समाप्त करने की अनुमति दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।